टॉप थ्री बेस्ट स्मार्टफून फॉप वीडियो र्कॉर्डिंग के लिए तो भाई अगर आप वीडियो र्कॉर्डिंग के लिए स्मार्टफून लेना जाते हो एंड अगर आपका बजिट दस हजार है इस प्रेजिनेज की बात करेंगे तो सीवी बात करते हैं भाई नमबो थ्री की बात करूँ नमबो थ्री पर यार मैंने रखा है Moto E7 Plus को अगर इस स्मार्टफोन की बात करूँ सबसे पहले यार ये दो कलर्स में देखने को मिल जाता है ब्लू कलर में एंड ब्रॉंज कलर में ठीक है ब्लू कलर इसको जादा सूट करता है अगर आप लेना जाते है तो ब्लू कलर में ले लेना आपको IPS LCD देखने को मिलेगी तो यह दस सजार के बजर रेंज में आप इतना भी एक्सपेक्ट नहीं कर सकते है कि आपको आपको IPS LCD देखने को मिलेगी स्नैप ड्रागन 460 आपको परसाइसर देखने को मिल जाता है जो की 11 नैनोमेटर टेकनोलोजी के साथ बेस्ट है तो इसका जो परसाइसर है सच में तगड़ा देखने को मिल जाता अगर आपने गीमिंग बगारा भी करने है आपके लिए भी प आपके साथ सैल्फी देखने को मिलता है सैल्फी इसकी बिल्कुल भी अच्छी देनी नहीं है मैं आपको फिर से रिपीड कर देता हूं कि बैक कैमरा इसका सच में अच्छा है फ्रंट कैमरा इसका बिल्कुल भी अच्छा नहीं आपको देखने को मिलता है आपको फोर के व अगर आपको अच्छी चाहिए आपके लिए बिल्कुल भी नहीं अच्छा ये स्मार्टफून आपको इसमें इतनी अच्छी नहीं देखने को मिलती तो आगे बात करते हैं इसके में स्पैसिफिकेशन की थोड़ा सा मैं आपको डीपली बता देता हूं तो यह डिस्पले की बात को यह 6.5 прf TV cc देखने को मिल जाते है प्रोस और स्करगागी स्प्रीघर मिल मासे की बात करों आपको 8 map किसाद selfie मिल जाते है, storage की बातों को 4GB RAM मिल जाते है, 64GB storage, price की बातों को 9400 के budget range में Moto E7 Plus देखने को मिल जाएगा, तो यार, main specification में आपको बता दिया, Moto E7 Plus के, तो यार, अगर आपका budget 10,000 से भी कम है, आपके लिए ये smartphone perfect deal हो सकता है, जा फिर अगर आपको एक non-channel smartphone चाहिए, आपके लिए perfect deal हो सकता है, Moto E7 Plus आप जा सकते हैं, इस smartphone के, और लेकिन अगर आपको चैनिस हो गारा से फर्क नहीं जो मैं आगे phone बताऊंगा, वो आपके लिए perfect deal होने वाले हैं, तो आगे बात करते हैं, number 2 की, number 2 की बात करो, number 2 पर यार, मैंने रखा realme narzo 20 को, तो सबसे पहले में आपको बता देना जाते हो, यार, 10,000 के price range में सबसे ज़्यादा बिकने वाला, सबसे ज़्यादा पसंद कि वाले हैं, प्लस, back side में जो camera का मतलब shape है, वो इसको बहुत ही ज़्यादा suit गरता है, तो अगर आपको एक slim and stylish smartphone चाहिए, आपके लिए perfect है, अगर आपको gaming करने हैं, multi-dasking करने हैं, camera के recording smartphone चाहिए, realme narzo 20 आपके लिए perfect deal हो सकता है, अब भी बात करते हैं, इसके main specification की थोड़ आप processor की बात करूँ, आपको mid attack Helio G85 देखने को मिल जाता है, ठीक है, storage की बात करूँ, आपको 4GB RAM मिल जाते, प्लस 64GB storage, ये दो बड़ में देखने को मलता है, 64GB storage प्लस 128GB storage, जो भी budget में set बैटता है, जितनी भी storage आप लेना जाते हो, आप उसके according देख सकते हो, बैटरी की बातों को 6000ms की battery मिल जाती, प्लस 18W fast charge, तो 6000ms की battery मतलो, आपका एक दिन तो normally निकाल देगी, जैसे भी use करना जाते हो, high sighting पे gaming करना जाते हो, जैसे भी use करना, आप कर सकते हो, आपका एक दिन तो normally निकल जाएगा, camera की बात करूँ, आपको 48MP camera मिल जाता है, जो के triple camera, selfie की बा application के recording देखा जाए, पूरा loaded मेल जाता है, अगर आप 10,000 पे कर देते हो, आपके पैसे खराब नहीं होने वाले है, आप long time पिडे स्मार्टफून को रख सकते हो, हैटफून का जो design है, जा color है, जा battery है, जा इसका जो processor है, वो सच में matter करता है, 10,000 के price range में, तो आप देख ले सबसे पहले मैं आपको बता देना चाता हूँ, आपको mid in India स्मार्टफून देखने को मिल जाते हो, तो भी अगर आप इसके और जाना चाते हो, आप जा सकते हो, यह दो colors में देखने को मिलता है, दोनों colors को बहुत ही जादा suit करते हैं, मैं बात करूं green color की and white color की, white color में 12 nanometer technology के साथ, बेस आपको IPS LCD मिल जागी, दो वेड में देखने को मिलता है, core camera setup देखने को मिल जाता है, ज्यादा deeply में आपको बजाते हो, CD बात कर लेता है, main specification की, तो display की बात करूं, आपको 6.67 inch IPS LCD देखने को मिल जाते हैं, आप प्रसेसर की बातों को Helio G80 5 देखने को मिल करता है, camera की बात करूं, आपको core camera setup देखने को मिल जाता है, 48 megapixel, 5 megapixel, 2 megapixel, 2 megapixel, 2 megapixel, selfie की बात करूं, आपको 16 megapixel, selfie देखने को मिल जाती है, तो यहार main specification में आपको बता दिया, macro max in note 1 के, plus मैं आपको बता देने चाता हूं, अपने main topic था, जो camera के recording, तो camera के recording देखा जाए, macro max in note 1, जो है, वो बहुत ही ज्यादा सही है, यार, megapixel से कोई भी मतलब फर्क बगरा नहीं पड़ता, sensor से ज्यादा फर्क पड़ता है, जो इसकी camera quality आती है, detailing जहें देखने चाहते हो, आप google कर सकते हो, आपको पता चल जेगा, तो यार, अगर मेरा budget 10,000 होता है, तो मैं दो smartphone की के और ही जाता है, जहां में जाता है, रियल्मी नार्जो 20 के और, जहां फिर में जाता है, Macro Max in Note 1 के और, तो आप देख ले न, अगर आपको made in India smartphone चाहिए, Macro Max in Note 1 आपके लिए perfect deal हो जाकता है, अगर आपको रियल्मी नार्जो 20 का design color पसंद आते हैं, तो आप उसके और भी तो आप देख लेना, इन तीनों में से जोब भी आप लेना चाहते हो, आप ले जकते हो, Macro Max अलेता है, मैंने आपको ये भी बता दिया, तो यार, अभी मेरी वीडियो यही पर हो जाती है, करतम, अगर आपको मेरी वीडियो चाहिए, यार वीडियो को लाइक करताना, क्मे क्यार क चाहदा में नहार की और साचे हो आपको मेरी लेक, यार बाँ ले बाँ कर दो से ऑहते है, यार शाधक में आपको मै भाएक को फिलेट की जकिता है, नहां करते हैं और शिया आपको येश But अभी अज़ सा सबस्ध़ स्तार की सारी का उला, भी बतां, पर्म्य वारे प्टैनल फिर आफ जा कर दो, आपके लाइभू